विजयदशमी को लेकर जिस तरह से सरकार और उनके अधिकारियों द्वारा आदेश जारी की गई थी कि गंगा में किसी भी प्रकार का मूर्ति विसर्जन नहीं होगा, उसके लिए कृत्रिम तालाब का निर्माण कराया जाएगा। पटना के जिलाधिकारी ने साफ तौर पे सभी समिति को मना किया है कि गंगा में मूर्ति दुर्गा पूजा को लेकर जो है गंगा में मूर्ति विसर्जन नहीं करेंगे। यही वो तालाब है, तालाब अंतिम चरण पे है और विजयदशमी को लेकर जो है सार्वजनिक तो कुछ ही देर में कर दिया जाएगा। हमारे साथ पटना नगर निगम के कुछ अधिकारी हैं, उनसे भी हम लोग बात करने के लिए विजयदशमी को लेकर पटना नगर निगम के तरफ से कृत्रिम तालाब के लिए क्या व्यवस्था किया गया, तो बताइए क्या व्यवस्था और किनके आदेश पे ये
ये जिला पदाधिकारी के आदेश पर कृत्रिम तालाब का निर्माण किया गया है और ये लगभग बन के मेरा तैयार है और इसमें जो है 1 बजे के बाद से इसमें मूर्ति विसर्जन हम लोग करवाएंगे।
व्यवस्था की बात करें तो क्या क्या चीज है इसमें, कितना फीट गहरा है ये,
ये लगभग 9 फीट गहरा है।
बड़े बड़े मूर्तियां जो है आएगी तो इसमें
हाँ, आ जाएंगे बड़े बड़े मूर्तियाँ भी इसमें आने किए हैं। ये भद्र घाट में और खाजे कला घाट में।
सुरक्षा के दृष्टिकोण से बात करें तो किस तरह का सुरक्षा है यहाँ?
सुरक्षा के दृष्टिकोण से इसमें बैरिकेटिंग करवा दिया गया है कि मिट्टी जो है जो बालू वाला मिट्टी है इसलिए वो नीचे नहीं जाए, इसलिए इसके लिए बैरिकेटिंग करवा दिया गया है ताकि किसी तरह का
अच्छा, श्रद्धालु को गंगा में उतारना भी है।
श्रद्धालु को इसमें नहीं उतारना है, गंगा में अपना स्नान करेंगे।
यह तालाब में कितना कैपेसिटी है मूर्ति विसर्जन का?
इस तालाब में 500 से 600 मूर्ति का विसर्जन हो जाएगा।
तो आपने देखा, इन्होंने बताया कि इस कृत्रिम तालाब में जो है 500 से 600 मूर्ति का विसर्जन होना है और यह कृत्रिम तालाब है पटना नगर निगम के द्वारा बनाया गया है, क्योंकि पटना के जिलाधिकारी ने साफ तौर पे यह आदेश किया था और सभी आयोजन समिति के लोगों को कहा था कि गंगा में किसी प्रकार की मूर्ति विसर्जन नहीं हो। सीधे और भी हम लोग बात करेंगे। सर बताइए कि पटना नगर निगम क्या व्यवस्था कर रही है लेकर,
ये कृत्रिम तालाब का निर्माण अजीमाबाद अंचल क्षेत्र अंतर्गत ईओ साहब की तरफ से कराया जा रहा है, जिसमें मूर्ति विसर्जन किया जाएगा और डीएम साहब के आदेशानुसार।
कितना फीट गहरा है ये?
ये लगभग 10 फीट गहरा है।
पटना सिटी में कितने तालाब का निर्माण किया गया है?
अजीमाबाद अंचल अंतर्गत फिलहाल 2 तालाब का निर्माण किया गया है, एक खाजे गला घाट पर और दूसरा भद्र घाट।
सिटी में जी 2।
तो देखिए ये पूरा तैयारी जो है अब अंतिम सीमा पे है और 2 बजे तक इन लोगों का जैसा कहना है कि 2 बजे तक यह सार्वजनिक कर दिया जाएगा। हम लोग सीधे भी और बात करें, क्योंकि जिस तरह से यह परंपरा आ रही है कि गंगा में जिस तरह से मूर्ति विसर्जन जो है सीधे गंगा में किया जाता रहा है, लेकिन इस बार हाईकोर्ट ने हस्तक्षेप किया क्योंकि गंगा को प्रदूषण मुक्त बनाना है और इसीलिए जो है पटना हाईकोर्ट ने जो है सभी मूर्तियों को जो है गंगा में विसर्जन करना पाबंदी लगाया है। तो हम लोग सीधे बात करेंगे क्योंकि सदियों से यह परंपरा चली आ रही है। हमारे साथ लल्लू शर्मा जी हैं, माँ गंगा सेवा समिति के अध्यक्ष हैं और यहाँ के काफ़ी समाज सेवी जुड़े रहे। तो सर बताइए कि जिस कोर्ट के तरफ से जो आदेश आया है कितना हद तक समाज का फैसला है और लोगों में किस तरह का खुशी है?
ये भद्र घाट जो देख रहे हैं ऐतिहासिक घाट है। मैं थोड़ा सा इसका इतिहास बताना चाहता हूँ। वीरभद्र जी ऋषि मुनि थे, वो भद्र घाट गंगा स्नान करते थे और गंगा स्नान करके बड़ी पटन देवी में जाके दर्शन करते थे। उनके स्वप्न में आया कि एक मूर्ति स्थापित किया जाए। जब मूर्ति स्थापित हुआ तो हुआ कि कहाँ विसर्जन किया जाए, तो भद्रघाट, जो भद्रघाट वीरभद्र जी का नाम से प्रसिद्ध हुआ। यह भद्रघाट जब उनका संत मुनि को जब संत मुनि जी को जब स्वप्न हुआ कि मूर्ति विसर्जन अब कहाँ किया जाए, तो भद्रघाट पर उन्होंने करने लगा। भद्रघाट के नाम पर पूरे पटना के मूर्ति भद्रघाट ही विसर्जन होने लगा। आपको याद होगा कि अंग्रेज भी, ये अंग्रेज का ही बनाया हुआ SDO का कार्यालय है, आवास है। जब अंग्रेज देखने लगा कि मूर्ति विसर्जन किस तरह से हो रहा है तो उनको बहुत अच्छा लगा। उन्होंने कहा कि नहीं, भद्रघाट ही विसर्जन होना चाहिए, क्योंकि कुछ लोगों ने कहा कि कहीं दूसरे घाट में विसर्जन हो, कहा कि नहीं, भद्रघाट बहुत अच्छा लगता है और ऐतिहासिक घाट है। जो ऋषि मुनि ने जो बताया, संत मुनि जो वीरभद्र जी थे, उनको जो स्वप्न हुआ कि भद्रघाट ही विसर्जन हो, तो विसर्जन होने लगा, उनको बहुत अच्छा लगा। उसी परंपरा के अंतर्गत बड़ी देवी जी मारूगंज का, महाराजगंज का और कई पश्चिम जो पटना से आने वाली मूर्ति है, सारा मूर्ति भद्रघाट ही विसर्जन।
लेकिन अभी जिस तरह से पटना हाईकोर्ट के तरफ से ऑब्जेक्शन कर दिया गया है, आप लोगों में किस तरह का अप्रोच है?
नहीं, जो भी पूजा समिति है उस तो आज आक्रोश है ही, इसलिए कि कृत्रिम तालाब ये 19 से बनना शुरू हुआ, लेकिन कृत्रिम तालाब से हमें किसी तरह का कोई ऑब्जेक्शन आपत्ति नहीं है पूजा समिति को, लेकिन उसको अच्छे ढंग से विसर्जन का लगे, विसर्जन परंपरा जो होता है वैसे विसर्जन हो। इसके लिए मैं चाहता हूँ कि कृत्रिम तालाब बहुत भव्य और विशाल और बहुत मजबूत ढंग का हो, ताकि पूजा समिति को विसर्जन करने में सुविधा हो।
जी, हम लोग भी मानते हैं कि गंगा जीवनदायिनी है और गंगा का अमृतत्व को बनाए रखना, गंगा को निर्जल बनाए रखना और गंगा को प्रदूषण मुक्त बनाए रखना हम लोगों का भी कर्तव्य है। और इसीलिए पटना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस ने यह आदेश दिया है कि मूर्ति गंगा में विसर्जन न हो। हमारे साथ और भी कुछ श्रद्धालु इनसे भी बात करेंगे कि <coughs> सदियों से चली आ रही परंपरा को आप किस रूप में लेते हैं, ये जो कृत्रिम तालाब में विसर्जन करना है।
ये कृत्रिम तालाब जो सरकार का आदेश है, सरकार के आदेशानुसार यहाँ पर निर्माण किया गया है। इसमें तकरीबन 2400 मूर्ति यहाँ पर विसर्जन, प्रतिमा विसर्जन होगी। 600 लाइसेंसधारी हैं, 2400 मूर्ति इस कृत्रिम तालाब में विसर्जन होगी।
जी, अजीमाबाद अंचल में दो घाट कृत्रिम घाटों पर कृत्रिम तालाब बनाया गया है, तो बटवा मतलब उस स्थिति में तो पूरी मूर्ति यहाँ पे नहीं आ सकती है।
इसी को देखते हुए पटना नगर निगम की ओर से यहाँ भी व्यवस्था की गई है और हमारे संस्था के, हमारे भद्रघाट नवयुवक समिति के भी यहाँ भी कार्यकर्ता यहाँ पर मौजूद रहेंगे, उनको सहयोग करेंगे पूजा समिति।
तो आपने सुना कि कुछ रोष भी है, लेकिन हाईकोर्ट का आदेश है, उस आदेश का सभी को पालन करना है। लेकिन इन लोगों का साफ तौर पे कहना है कि कृत्रिम तालाब ही बने, लेकिन सही ढंग से बने, ताकि कोई भी पूजा समिति में किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो। और अभी आप देख भी रहे हैं कि कृत्रिम तालाब जो है पूरा तरह से बनकर तैयार है और सर ये यही तालाब में जो है गंगा माँ देवी की प्रतिमा जो है विसर्जन होना है। और पटना नगर निगम के तरफ से यह घाट को पूरी तरह तैयारी कर लिया गया है और ये सीधे तौर पर अधिकारी का कहना है कि 2 बजे तक यह घाट जो है सार्वजनिक तौर पे कर दिया जाएगा। ETV Bharat के लिए पटना सिटी से अरुण कुमार की रिपोर्ट।